रमजान की आखरी रात को चान देखने के बाद अगले दिन ईद का तेवार मनाते हैं और सभी लोग ईद मुबारक करने एक दूसरे के घर जाते हैं इस दिन घर आए मेहमानों को मीठी सेवाई खिलाते हैं तो आज मैं आपके लिए ईद स्पेसल और ट्रेडिशनल सीर खुर्मा की रेस्पी लेकर आई हूँ और ये खाने में इतना डिलिसियस होता है कि जो भी इसे खाएगा आपकी तारीफ किये भीना रह न सकेगा तो चलिए इस आसान सी मज़दार रेस्पी को बनाना सुरू करते हैं क्योंकि ईद इसके बिना अधूरी माने जाती है अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सीर खुर्मा या सीर कोर्मा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सिवई लिया है और इसे मैंने छोटे छोटे टुकरों में तोर लिया है मार्केट में सिवई दो तरह की मिलती है यह कि जो बारीक है यानि कि यह पतली है और दूसरी जो सिवई होती है वो मोटी होती है तो हमें इसे बनानी के लिए बारीक सिवई चाहिए और ये जो सिवईया है वह कच्ची है, मार्केट में रोश्टिट सिवई भी मिलती है। और मैंने यहाँ पे दूसरी प्लेट में 6 तरह के ड्राइफ फुट्स यानि की सूखे मेवे लिया है। आप ड्राइफ फुट्स अपने पसंद का भी ले सकते हैं और इसकी मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप ड्राइफ फुट्स को पानी में भिंगा कर ओवरना iron, calcium और vitamin E जैसे पोसकत थवы होते हैं बारीग कटे हुए 2 बरे चमच काजू, इसमें carbohydrate, fibre, proton, calcium, magnesium और iron जैसे पोसकत थव honest तवह होते हैं बारीग कटे हुए 2 बरे चमच पिस्ता इसमें भरपूर मात्रा में vitamin C, protein, iron potassium, calcium और और एंटी ऑक्सिडेंट पाए जाते हैं बारी कटे हुए दो बरे चमच बादाम इसमें भरपूर मात्रा में बिटामिन E, प्रोटीन, फाइवर, मैंगनेसियम, कैल्सियम और ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है बारी कटे हुए दो बरे चमच अखरोट इसमें कैल्सियम, बिटामिन E, प्रोटीन, फाइवर, मैंगनेसियम, आइरन और ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है बारी कटे हुए दो बरे चमच खजूर, इसमें गुलकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज, कॉपर, सिलेनियम होता है और ये इम्मुनिटी बढ़ाने में हेल्प करता है खजूर जो है हमारे ड्राइफूर्स का मुख्य हिस्सा है क्योंकि फारसी भासा में खजूर का अर्थ होता है खुर्मा और सीर का मतलब होता है दूद तो इसे बनाने से पहले ये सारी त्यारी कर लेनी है तो अब हम चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में तो सबसे पहले एक पतीले या बर्तन में एक लिटर लो फैट बिल्क डाल लेंगे और गैस ओन करके इसे उबाल लेंगे आप इसे बनाने के लिए फूल क्रीम मिलक का भी यूज कर सकते हैं तो दूद में उबाल आ गया है इसे इस पेचुला से थोरा मिला देंगे और इसमें एक कप चीनी डाल देंगे अब हम इसे दूद में अच्छी तरह से मिलाते हुए उबालेंगे जब तक कि चीनी जो है वह दूद में अच्छी तरह से डिजॉल बना हो जाए तो दूद में चीनी जो है वह अच्छी तरह से घुल गई है तो अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर देते हैं और इसे अलग रख देते हैं तो मैंने यहाँ पे गैस अन करके कडाही को गर्म होने के लिए रख दिया था और ये गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें तीन बरे चमच घी डाल देंगे और इसे मेल्ट होने देंगे घी जो है वह अच्छी तरह से पिघल गई है तो अब हम इसमें बारिक कटे हुए सबी द्राइफुट्स को डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए लोग फ्लेम पे दो से तीन मिनट भूनेंगे तो आप देख सकते हैं कि ड्राइफुट्स जो है वह अच्छी तरह से भून गया है और किसमिस भी फूल गई है तो इसता कलर भी चेंज हो गया है और इससे कि खुस्वू भी आ रही है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और कडाही में एक बारा चमच घी डाल कर लेते हैं घी मेल्ट हो गई है तो अब हम इसमें बारिक सिवयों को डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए चार से पाच मिनट लोग फ्लेम पे गोल्डन ब्राउ तो अब हम इसमें उबाला हुआ गरमा गरम दूड डाल देंगे और इसे डालते समय सापधानी रखे क्योंकि दूद बहुत गर्म है गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे दूद में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो अब हम इसमें भूने हुए ड्राइब फुट्ट डाल देंगे और इसे दूद में अच्छी तरह से मिला देंगे अब हम इसे 5-7 मिट लो फ्लेम पे पकने देंगे इसमें एक छोटा चमची लाची पाउडर डाल देंगे और इसे सभी के साथ मिक्स कर देंगे आप इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए आधा छोटा चमच गु अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे तो इसे एक बार चला कर चेक कर लेती हूं यह अभी गर्म है इसे थोड़ा और ठंडा होने देती हूं जब यह पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी फिर इसे सर्व करेंगे आप चाहे तो सर्व कर सकते हैं मगर मुझे ठंडा पसंद है तो यह पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है तो अब हम इसमें कटे हुए खजूर मिला देंगे आप देख सकते हैं कि सीर खूर्मा पूरी तरह से ठंडी होने के बाद कितनी गाड़ी हो गई है तो अब हम इसे एक कांच के बोल म इसे और भी ज़्यादा खाने में टेश्टी लगता है तो इसे मैंने बोल में डाल दिया है अब हम इसे करेंगे तो इसे बारी कट हुए बादाम पिष्टा और खजूर से गार्निस कर देंगे आप इसे गुलाब की पंखुरियों से भी सजा सकते हैं जिससे यह और भी ज़् टेम्टिंग लगेगा तो मैंने इसे गानिस कर दिया है और सीर खुर्मा बेहद ही लजीज बनी है तो इद की इस खास डीस को आप बनाए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय करें तो आई होप आपको आज की रेस्पी अच्छी लगी होगी तो आप से मैं फिर मिल पी हूँ एक ने रेस्पी के साथ तब तक के लिए बापार